दोस्तों, अगर आप हैं एक smartphone यूज़र और आपका भी phone hang करता है और बार-बार जब भी आप अपने फ़ोन को चलाते हैं तो फ़ोन बीच-बीच में फ्रीज हो जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, मैं हूं Ajit Rai, स्वागत करता हूं आपका आज की एक और नई वीडियो में, जहां मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन की सेटिंग्स में कुछ ऐसे ऑप्शंस को इनेबल कर सकते हैं कि उन्हें इनेबल करने के बाद आपका फ़ोन कभी भी हैंग नहीं होगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्किप मत करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को बिना लेट किए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये रहा फ़ोन का स्क्रीन। अब हमको क्या करना है, सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर पे जैसे हम क्लिक करेंगे ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद हम ऊपर की तरफ देख सकते हैं एक थ्री लाइन बनी हुई है, उस थ्री लाइन पे हमको क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे इस तरह से एक पेज खुलेगा। पेज में यहाँ पे कई ऑप्शन हैं, हमको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे हम सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसको क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज खुलेगा जहाँ पे कई ऑप्शंस दिए हुए हैं। हमको क्या करना है, हमको ऑटो अपडेट ऐप जो थर्ड वाला ऑप्शन है उसमें जाना है। जैसे auto update app third option पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे जहाँ पे लिखा है over any network, over WiFi only, या फिर लिखा है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स। तो हमको क्या करना है, हमको डोंट ऑटो अपडेट ऐप पे क्लिक कर लेना है, उसको सेलेक्ट करके डन करना है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो ऐप है वो तभी अपडेट हो जब हम चाहें, क्योंकि जब भी ऑटो अपडेट ऐप होते हैं, अपने आप से अपडेट होते हैं, तो वो ज़्यादा रैम लेते हैं और ज़्यादा रैम लेने से ही हमारा phone hang करता है। तो उसको डन पे क्लिक कर देंगे और क्लिक करके हम बाहर निकल जाएंगे। तो जिस तरह से हमने कर दिया, अब हम क्या करेंगे, अब हम सेटिंग पे जाएंगे, अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग पे जैसे क्लिक करेंगे तो सेटिंग पे क्लिक करने के बाद जो पहला ऑप्शन हमारे सामने निकल के आएगा वो ये है, देखिए अबाउट फ़ोन दिया हुआ, हम अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इस तरह से कुछ पेज खुलेगा। यहाँ पे हमें क्या करना है, सिस्टम अपडेट पे क्लिक करना है, जो कि पहला ऑप्शन है। जैसे हम सिस्टम अपडेट पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने इस तरह का पेज खुल करके आएगा। यहाँ पे देखिए दिखा रहा है कि सिस्टम अपडेट चेक करा, लेकिन हमको ऊपर की तरफ थ्री डॉट जो दी है उस पर क्लिक करना है। जैसे हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज खोल के आएगा, जहाँ पे क्लिक किया आ रहा है अपडेट सेटिंग। देखिए दूसरा ऑप्शन है जहाँ पे अपडेट सेटिंग लिखा हुआ है, इस अपडेट सेटिंग पे हमें क्लिक करना है। अपडेट सेटिंग पे जैसे हम क्लिक करेंगे, हमारे सामने इस तरह से देखिए खुल करके आ गया। अब यहाँ हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड ऑटोमेटिकली। तो डाउनलोड ऑटोमेटिकली का जो पहला ऑप्शन है उसको हमको ऑफ करना है। उस पर क्लिक करके हम उसको ऑफ कर देंगे। जब हम इसको ऑफ कर देंगे तो कोई भी ऐप बिना हमसे पूछे या फिर कोई फ़ोन का कोई भी सेटिंग जो अपडेट होने वाली है वो अपडेट नहीं होगी। और जब अपडेट नहीं होगी तो रैम को यूज़ नहीं होगा, जब रैम यूज़ नहीं होगा तो आपका फ़ोन कभी भी हैंग नहीं करेगा। तो इसको करने के बाद हम बाहर निकल जाएंगे, बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से बैक आ गए। अब बैक आने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे बैक आने के बाद सबसे पहले अपने एक दूसरे ऑप्शन में, जो कि ऑप्शन दिया हुआ है आपका ऐप्स का। यहाँ पे ऐप्स के ऑप्शन पे जाएंगे।
देखिए ऐप्स के ऐप्स पे क्लिक करेंगे। ऐप्स में आपके जो एक ऑप्शन है, चौथा ऑप्शन है जहाँ पे लिखा हुआ है परमिशन। परमिशन पे क्लिक करेंगे। परमिशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑटो स्टार्ट पहला ऑप्शन दिया हुआ है। हालांकि यहाँ पे करीब दो या तीन ऑप्शंस हैं जहाँ पे परमिशन का भी ऑप्शन है। आपको परमिशन के ऑप्शन में नहीं जाना है, ना कि आपको अदर परमिशन के ऑप्शन पे जाना है, आपको जाना है ऑटो स्टार्ट के ऑप्शन पे। तो जैसे ही आप ऑटो स्टार्ट के ऑप्शन पे आएंगे, देखिए ये रहा ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन। तो जैसे ही आप ऑटो स्टार्ट के ऑप्शन पे आते हैं, बैक में करता हूँ और देखिए ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन दबाते हैं। इसका ऑटो स्टार्ट पे क्लिक करने का मतलब ये है कि जो भी हम जब भी फ़ोन अपना ओपन करते हैं तो कुछ ऐप्स ऐसे होते हैं जो ऑटो स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं, अपने आप वो चलना शुरू हो जाते हैं। इससे रैम यूज़ होता है और phone hang होता है। तो जितने भी यहाँ पे ऐप हैं, देखिए यहाँ पे ब्लू टिक बने हुए हैं, ये सब ऑटो स्टार्ट होते हैं। तो इन सबको हम ऑफ कर देंगे। देखिए एक एक करके मैं सबको ऑफ कर देता हूँ। ऑफ करने से अब ये ऐप जब तक हम स्टार्ट नहीं करेंगे तब तक ये बैकग्राउंड में कभी नहीं चलेंगे और कभी भी रैम नहीं यूज़ करेंगे, जिसके कारण हमारा phone hang नहीं होगा। अब इस तरह से हम बाहर निकल जाएंगे। बाहर निकलने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम फिर से जाएंगे अबाउट फ़ोन, अबाउट फ़ोन के ऑप्शन में जाएंगे और देखिए कि लिखा है M I U I version, ये चौथा ऑप्शन है। आप में भी वर्जन करके ही आएगा। आप इस पर सात बार क्लिक करेंगे। जब सात बार क्लिक करेंगे तो आप डेवलपर ऑप्शन में चले जाएंगे, मतलब कि आप फ़ोन के डेवलपर हो जाएंगे। तो मेरा तो पहले से ही क्लिक है, लेकिन मैं फिर भी क्लिक करके आपको सात बार दिखा देता हूँ। देखिए नीचे लिख के आ रहा है no need, you are already a developer. तो सात बार ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप भी डेवलपर बन जाएंगे। अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको जाना है एडिशनल सेटिंग में। देखिए यहाँ पे आप एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आपको सर्च करना है। देखिए एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मुझे दिख गया। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप एडिशनल सेटिंग के ऑप्शन पे आ गए, आपको एक स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे एक डेवलपर ऑप्शन का आ रहा है। डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है। डेवलपर ऑप्शन मतलब होता है जो फ़ोन डेवलप करता है उसके लिए ऑप्शन होता है। ये थोड़ा सा क्रिटिकल ऑप्शन होते हैं, पर आप इसको जा करके कर सकते हैं। अब नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आप इसमें एक ऐप, एक ऑप्शन खोजेंगे। वो ऑप्शन है, देखिए नीचे की तरफ मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, यहाँ पे एक, एक ऑप्शन है। ऑप्शन को मैं बता देता हूँ कि वो कौन सा ऑप्शन है। आप स्क्रॉल करते जाएंगे और आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन का नाम है कि आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, मतलब कि आपको ये तय करना है कि आपके बैकग्राउंड में कितने प्रोसेस चलेंगे, मतलब जो रैम है वो एक साथ कितने ऐप्स को चलाएगा आपके बैकग्राउंड में। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए इस पर लिखा हुआ है स्टैंडर्ड लिमिट, मतलब कि एक साथ कई चल सकते हैं। एक है नो बैकग्राउंड प्रोसेस, एक है एट मोस्ट वन प्रोसेस, एक है टू प्रोसेस। हम कर देंगे कि नो बैकग्राउंड पे, तो नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे कर देंगे तो अब हमारा जो फ़ोन है वो बिल्कुल हैंग होने से बच जाएगा, कोई भी हैंग नहीं होगा। और साथ ही साथ हमको ये भी याद रखना है कि हमको अपने फ़ोन में कभी भी एक ब्राउज़र से ज़्यादा ब्राउज़र इंस्टॉल नहीं करना है। अगर इंस्टॉल करेंगे तो बैकग्राउंड में चलता रहेगा। और साथ ही साथ हमको जब भी कोई ऐप यूज़ करते हैं, ऐप यूज़ करने के बाद जब हम बाहर निकलेंगे तो हम इस तरह से क्लिक करके उस ऐप को बैकग्राउंड से भी एग्जिट कर देंगे। देखिए एक एक ऐप है जिनको मैं एग्जिट कर रहा हूँ, ये देखिए सारे ऐप को एग्जिट कर देंगे ताकि बैकग्राउंड में रैम को यूज़ ना करे। तो इस तरह से आप जब भी अपने फ़ोन को सेटिंग्स को चेंज कर देंगे, आपका फ़ोन ज़िंदगी में कभी भी हैंग नहीं होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट थी, जहां आपने सीखा कि आपका फ़ोन कैसे कभी भी हैंग नहीं होगा अगर आप ये सेटिंग कर लेते हैं। इसी तरह की वीडियोज़ लेकर के मैं और आता रहूँगा। मैं आप दो अजीत आपका दोस्त और भी इस तरह की वीडियो लेकर के आऊँगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जय हिंद, जय भारत।